जैहिन दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त के भी तो इस समय आरार भी एंटेपी से के एक्जाम कंड़क करवाय जा रहे हैं और उसमें जो भी अभी तक जीके और करेंट अफेर्स के प्रशन पूछे गए हैं उनी के आधार पर हम लोगों ने एक नई स्रीज की शुरुआत की तो यह स्रीज अगर आपको आने वाले समय में किसी भी प्रकार के एक्जाम में अपियर होना है तो उसके लिए काफी ज़्यादा महत्पूर्ण होगी और उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम जो भी भारत के या दुनिया के प्रमो खिलाडी रहे हैं उनके द्वारा ल चलिए इस वीडियो की हम सुरुआत करते हैं सबसे पहले बात करेंगे एस सेंचुरी इस नॉट इनॉफ तो ये पुस्तक आलरडी आपके एंटी पीसी में पूछी जा चुकी है भारते टीम के पूर्व कप्तान है सौरब गांगुली इनी की आत्मकता है तो इसके बारे मे के द्वारा लिखी गई पुस्तक है एस सेंचुरी इस नॉट इनॉफ फिर अगली पुस्तक है 281 एंड बियॉंड तो आश्टिलिया के खिलाफ एक टेस्ट मैच हुआ था जिसमें 281 रनों की पारी खेली थी बीवेस लच्चमन ने और इसी के आधार पर इन्हों ने अपन कथा लिखे थी बहुत ही ज़्यादा महत्पूर्ण पुस्तक है अगली पुस्तक है इस्टेट फ्रॉम दी हर्ट कौन सी है इस्टेट फ्रॉम दी हर्ट तो इस्टेट फ्रॉम दी हर्ट पुस्तक की बात करते हैं तो ये कपिल देव जी की आत्म कथा है किसकी है कपिल और इसके अलावा, Cricket My Style नाम के पुष्टक इनके द्वारा लिखी गई है, तो दोनों पुष्टकों के बारे में आपको ध्याँ रखना है, State From The Heart ये NTPC में अलड़ी पूछी जा चुकी है, अगली पुष्टक है, Wide Angle Candid Moments From My Playing Days, तो अनिल कुम्बले, जो की भारत के पुष्टक है, अगली पुष्टक है, Playing It My Way, तो ये पुष्टक काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है, क्योंकि Master Blaster सचीन तेंदुलकर के जीवन पर आधारित है, यानि कि सचीन तेंदुलकर के द्वारा लखी गई ये पुष्टक है, Playing It My Way, तो कई सारे एक्जाम में अलड़ी ये पुष्टक पूछी जा चुकी है, तो इसके बारे में भी आपको ध्यान रखना है, कि Master Blaster सचीन तेंद सुनील गावासकर और इन्ही के द्वारा अपनी आत्मकथा लिखी गई है, सनी डेज नाम की पुष्टक से, तो वैसे भी इन्हें सनी पाजी कहा जाता था, और इन्हें लिटिल मास्टर भी कहा जाता था, तो लिटिल मास्टर इन्हें कहा जाता था, और इन्ही के द्वार लखी गई पुस्तक है six machine I don't like cricket I love it तो पुस्तक के नाम से ही आप समझ सकते हैं कि किसके द्वारा लखी गई यह पुस्तक होगी दुनिया में सबसे ज़्यादा six मारने वाले खिलाड़ी है Chris Gill और इनी के द्वारा लखी गई है पुस्तक जिसका नाम है six machine और इन्हें universe boss के नाम से भी कई बास समोधित किया जाता है तो ध्यान कियेगा universe boss अगर आप से पूछ लिया जाता है तो वो आपके हो जाएंगे Chris Gill फिर एक पुस्तक है जिसका नाम है out of my comfort zone तो आश्टिलिया के सबसे सफल कप्तानों में से एक है Steve Wa और Steve Wa के द्वारा लिखी गई पुस्तक है out of my comfort zone तो ध्यान कियेगा ये भी एक क्रिकेटर है फिर हम बात करते है line and strength नाम की पुस्तक की तो ये जो पुस्तक है इसे लिखा है Glenn McGrawth ने Glenn McGrawth का नाम cricket premium को जरूर पता होगा ये भी आश्टेलिया के एक महान तेजगेद बाज थे और इनी के द्वारा अपनी आत्मकथा लिखी गई है line and strength नाम के पुस्तक के रोप में अगली पुस्तक है imperfect तो भारत के पूर्व खिलाडी रहे हैं संजे मांजरे कर वरत्मान में कमेंटेटर के भुनका में आप इनको देखते होंगे और इनी के द्वारा लिखी गई पुस्तक है imperfect तो ये पुस्तक भी काफी ज़्यादा महतपूर्ण है अगली हमारी बुक है game changer तो अभी हाल ही के दिनों में पाकिस्तान के जो cricket खिलाडी है अगली पुस्तक है controlversely yours क्या है controlversely yours और ये जो पुस्तक है इसे लिखा है रावल पिंडी एक्सप्रेस स्वयब अक्तर ने तो पाकिस्तान के ये पूर्व गेदबाज रह चुके हैं स्वयब अक्तर और इनी के द्वारा लिखी गए पुस्तक है controlversely yours तो इस समय ये यूटूबर की भूमिका में भी आपको यूटूब के उपर दिखेंगे अगली पुस्तक है no spin तो ध्यान रखिएगा no spin नाम की जो पुस्तक है वह आश्टीलिया की spin गेदबाज leg spin गेदबाज थे same one इनके द्वारा लिखी गई है किसके द्वारा same one के द्वारा लिखी गई ये पुस्तक है और जब same one का नाम आए तो आपको ध्यान रखना है कि test cricket में मुथया मुर्ली धरन के बाद में सबसे ज़्यादा विकड लेने के मामले में दूसरे अस्थान पे है same one काउन है दूसरे अस्थान पे है same one और तीसरे अस्थान पे आते हैं अनिल कुम्बले तो इनका नाम ध्यान रखना है same one का no spin नाम के पुस्तक इनहीं के द्वारा लिखी गई है अगली पुस्तक है beating the field of Brian क्या है beating the field of Brian तो ये जो पुस्तक है इसे लिखा है best and deez के पूर्व test cricket खिलाडी इनका नाम है Brian Lara और आपको इनके बारे में ध्यान रखना है कि अभी तक जो अंतराश्टिक खेल होते हैं उनमें जो हाइस्ट score का record है यानि कि 400 run not out वह record है Brian Lara के नाम पर तो अकेले इन्होंने test match में 400 run की पारी खेली थी जो कि अभी भी एक record है तो इनी के दोरा लिखी गई पुस्तक है beating the field of Brian अगले पुस्तक है at the close of play क्या है at the close of play the number one ये पुस्तक रही थी एक समय ये best sling रही थी और इसे लिखाया रिकी पुंटिंग ने किसे रिकी पुंटिंग ये भी आश्टिलिया के सफल कप्तानों में से एक थे और इनी के दोरा लिखी गई पुस्तक है at the close of play अगली पुस्तक है a short at history my obsessive journey to Olympic gold and beyond क्या है a short at history my obsessive journey to Olympic gold and beyond तो ये पुस्तक लिखी है भारत के एक मात्र Olympic में स्वंट पतक भी जीता अभिनो बिंदरा ने तो अभिनो बिंदरा का नाम आपको जरूर ध्यारखना है क्योंकि आज तक के Olympic खेलों के इतिहास में एक मात्र भारती खिलाड़ी हैं अभिनो बिंदरा जिनोंने individual काटेगरी में भारत के लिए स्वंट पतक जीता है तो ये आपको ध्यारखना है बहुत ही जादा महत्पूर्ण ये खिलाड़ी है और इनकी किताब भी उतनी जादा महत्पूर्ण है अच्छा कब इन्होंने जीता था तो 2008 में चीन की राधानी जो बीजिंग ओलंपिक खेल हुए थे वहाँ पर इन्होंने जीता था सौनपदक तो ये आपको ध्यारखना है अगली पुस्तक है Ace Against Odds तो ये लिखा है Beautiful Tennis खिलाड़ी सानिया मर्जा ने किसने सानिया मर्जा के द्वारा लिखी गए पुस्तक है Ace Against Odds तो ध्यान रखेगा और सानिया मर्जा की बात करते हैं तो पिछले साल इनको एक अवार्ड भी मिला था जो की भारत में जीतने वाली ये पहली खिलाड़ी बनी थी और अवार्ड का नाम था फेड कफ हर्ट अवार्ड क्या नाम था फेड कफ हर्ट अवार्ड तो ध्यान रखेगा सानिया मर्जा जो की टेनिस की खिलाड़ी है तिलंगाना राज की इन्हीं के द्वारा लिखी गए पुस्तक है Ace Against Odds अगली पुस्तक है The Race of My Life क्या है The Race of My Life तो अभी मैंने सुभा ही आपको बताया था Commonwealth और Asian Games वाले वीडियो में कि भारत के लिए पहली बार जो हमारे Asian Games होते है या फिर जो हमारे Commonwealth Games थे उसमें इन्होंने 1958 में जीता था स्वर्ण पदक तो ये आपको ध्यान रखना है Milka Singh जिन्हें हम लोग Flying Sick के नाम से भी जानते है इन्ही के द्वारा अपनी आत्म खथा लिखी गई थी The Race of My Life तो ये एक रणर थे और इन्ही के द्वारा लिखी गई पुस्तक है The Race of My Life अगली पुस्तक है Playing to Bin क्या है? Playing to Bin तो साइना नहिवाल जो की भारत की एक प्रमुख Batminton खिलाडी रही है इन्ही के द्वारा लिखी गई पुस्तक है Playing to Bin तो इस पुस्तक के बारे में भी आपको ध्यारत ना है काफी ज़्यादा महत्पूर पुस्तक है अगली पुस्तक का नाम है Mind Master Binning License from a Champion's Life क्या है? Mind Master Binning License from a Champion's Life और इस पुस्तक को लिखा है बिस्चुनाथन आनंद ने किसने? बिस्चुनाथन आनंद ने जो की चैंपियन खिलाडी रहे है चेस के सतरंज की ये खिलाडी रहे है और सबसे पहला जो खिल्रतन पुरसकार दिया गया था वह भी दिया गया था बिस्चुनाथन आनंद को और भारत के पहले Grand Master भी रहे हैं बिस्चुनाथन आनंद तो इसलिए या पुस्तक भी काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है पुस्तक का नाम है Mind Master और इसे लिखा बिस्चुनाथन आनंद ने अगली पुस्तक का नाम है Unbreakable क्या नाम है Unbreakable नाम की पुस्तक है और इसके बारे में आपको ध्यार रखना है कि Mary Com जो की मुद्व के बाज है मडीपूर्राज की इनको मिला है पिछले साल पद्व भीवूशन पुरस्कार और इनी के द्वारा अपनी आत्मकता लिखी गई है Unbreakable के नाम से किस नाम से? Unbreakable के नाम से तो ये भी काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है और कई बार अलड़ी ये परिच्छाओं में पुछी जा चुकी है अगली पुस्तक का नाम है Settling to the Top The Story of PB Sindhu तो Golden Girl के नाम से मसूर है PB Sindhu और ये खिलाडी रही है तिलंगाना राज की यानि की है भी इस समय और इनी की जो जीवनी है वह लिखा है B. Krishna स्वामी ने किसने? B. Krishna स्वामी जो की एक खेल पत्रकार है उनी के द्वारा लिखी गई किताब है Settling to the Top रही थी ये रनर और इनी के द्वारा लिखी गई पुस्तक है Golden Girl तो ये इस पुस्तक के बारे में ध्यान रखेगा वैसे P.T. उसा को भी हम लोग Golden Girl के नाम से जानते हैं और जो तिलंगाना की खिलाडी है जिनका नाम है अभी मैंने आपको बताया पीबी सिंधो इनको भी हम लोग Golden Girl के नाम से जानते हैं लेकिन P.T. उसा को हम एक और नाम से जानते हैं और वह नाम है पायोली एक्सप्रेस तो पायोली एक्सप्रेस अगर आपसे पूछा जाता है तो ये आपका सही उत्तर होगा P.T. उसा इनी के द्वारा लखी के पुस्तक है The Greatest My Own Story तो इस पुस्तक के बारे में भी आपको ध्यार रखना है फिर एक महान खलाडी रहे थे फुटबॉल के पेले इनका नाम था तो इनी के द्वारा लखी के पुस्तक है Why Soccer Matters Soccer हम लोग फुटबॉल को कहते हैं अमेरिका देश में और ये एक खलाडी थे पेले जिनके द्वारा लखी के पुस्तक थी Why Soccer Matters तो इस पुस्तक के बारे में भी आप ध्यार रखेंगे तो इस तरीके से जो भी महत्मून पुस्तके थे उनके बारे में हमने डिस्कस कर लिया है इुराज सिंग की एक बुक्ती जिससे अभी NTPC में प्रशन पूछा गया था तो चलिए नीचे कमेंट में जरा उस पुस्तक का नाम बता दीजिएगा इससे थोड़ा सा फता चलता है कि किन लोगों ने लाश्टक वीडियो को देखा है तो नीचे कमेंट में बताईएगा कि उस पुस्तक का नाम क्या है थैंक्स पॉर वाचिंग जै हिंद जै भारत और सबसे जरूरी बढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत